नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल RashmiG Creation पे। और आज हम 3 इन 1 यूजर्स वाला लिप्पन आर्ट लेकर आए हैं। तो आप सोच रहे होंगे 3 इन 1, तो 3 इन 1 इसलिए क्योंकि आप उसी एक लिप्पन आर्ट को तीन अलग अलग जगह यूजेस कर सकते हैं, जैसे कि रंगोली के लिए, दीया स्टैंड के लिए और वॉल सजाने के लिए। आप सोच रहे होंगे ये कैसे होगा, तो चलिए फटाफट से देखते हैं।
सबसे पहले मैंने ये 12 इंच का MDF board लिया है और उसी के ऊपर मैंने पेपर रखकर सेम सर्कल कट कर लिया है ताकि आप इजीली मैं सेंटर पॉइंट निकाल पाऊँ। आप भी इस टेक्निक का यूज़ करके बहुत ही इजीली लिप्पन आर्ट की डिज़ाइंस ड्रॉ कर सकते हैं या मंडाला आर्ट, जो भी आपको पसंद हो। आप दोनों के लिए ये सेंटर पॉइंट निकाल सकते हैं या किसी भी सर्कल पे आप किसी भी साइज़ के आप निकालना चाहें तो ये आपके लिए बहुत ही इजी हो जाएगा। तो इस देखिए मैंने ये सेंटर पॉइंट निकाल लिया है।
पहले एक मैंने 5 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ कर लिया है कंपास की हेल्प से, और फिर 1 सेंटीमीटर का गैप छोड़कर मैंने एक और सर्कल ड्रॉ करा है। आप देख लीजिए, ये मैंने इस तरीके से 2 सर्कल अभी ड्रॉ कर लिए हैं। अब मैं इसमें इक्वल पार्ट में डिवाइड करने के लिए मैंने एक-एक सेंटीमीटर की गैप देते हुए पूरी ग्रिड को मिलाते हुए लाइनें खींच ली है ताकि मैं इसमें आसानी से लीफ ड्रॉ कर सकूं। ये देखिए, ये ग्रिड बनती जा रही है इस हिसाब से। और अब मैं इस तरीके की लीफ मैंने ड्रॉ कर ली है ग्रिड बनाने के बाद, तो वो आपको बताना भूल गई थी। तो ये देखिए, इसमें कोई टफ काम नहीं है। आप इक्वल पार्ट में जब ले लेंगे तो लीफ बनाना बहुत ईजी हो जाएगा। और आपके पास कंपास नहीं हो या डी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ना प्लेट्स या कटोरी की सहायता से भी इस लीफ को बना सकते हैं। और जितना हो सके आप अपने घर की चीज़ों को यूज़ करके आप अच्छी डिज़ाइन बना सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास सारे इक्विपमेंट्स होना चाहिए या फिर सारे टूल्स होना चाहिए। आप किसी भी तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं या उसका ऑप्शन ढूंढ सकते हैं। जैसे कि मैंने ढक्कन लेके भी सेमी सर्कल बना दिया है, तो आप भी इसका यूज़ करके बना सकते हैं। तो देखिए, ये डिज़ाइन अब रेडी हो चुकी है और जो भी एक्स्ट्रा लाइंस है आप उन्हें रबर से रफ कर दीजिए और क्लीन कर दीजिए। अब ये लीफ मेरी लास्ट वाली बहुत बड़ी थी तो मैंने उसमें सेमी सर्कल बना दिया है ताकि वो लीफ की गैप को कवर कर ले। आप जब भी कोई डिज़ाइन ड्रॉ करें तो उसे पहले से ही अपने माइंड में सेट कर लीजिए या फिर आप एक रफ पेपर पे भी ड्रॉ करके देख सकते हैं।
अब आप मोल्डेड क्ले की मदद से डोरी बना लीजिए ताकि आप ये डिज़ाइन को डोरी से कवर करते चलें और उतना ही मोल्डेड क्ले लें ताकि ये ड्राई ना हो। ड्राई होने के बाद ये जल्दी जल्दी टाइट हो जाता है। तो मैं आपको सजेशन दूंगी कि आप उतना ही निकालें जितना कि आप तुरंत यूज़ कर सके। तो दोनों को मिक्सचर को तभी मिक्स करें। इक्वल मोटाई की डोरी बनाने के लिए आपको प्लेट्स लेना है या फिर आप स्पंज की सहायता से भी बना सकते हैं। थोड़ा सा टेलकम पाउडर ले लीजिए ताकि ये डोरी आपकी चिपके नहीं और आसानी से ये बनाते बने। अब थोड़ा थोड़ा फेविकॉल लगाकर आप इसे डोरी को लगाते जाइए। अब धीरे धीरे आपको इसकी मतलब अंदाज़ा हो जाएगा कि आप कितनी जल्दी कितना काम कर सकते हैं, तो आप उस हिसाब से भी डोरी एक साथ भी बना सकते हैं। मैंने ना थोड़ा थोड़ा करके ही बनाया है क्योंकि एक साथ बनाने में बहुत जल्दी हो जाता है और इसको इक्वली आपको सर्कल पे मतलब एक जैसा फिट भी करना है और उसे एडजस्ट करके जॉइंट भी करना है। तो आप है ना थोड़ा थोड़ा करके ही यूज़ करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। ये देखिए मैं भी थोड़ा थोड़ा कर कर ही यूज़ कर रही हूँ और डोरी भी सब इक्वली आई है। मैंने फर्स्ट टाइम ही इस तरीके का आर्ट बनाया है, तो आप देखिए कैसा लग रहा है। और ये देखिए इस तरीके से ये पूरा कंप्लीट हो गया है। अब आप इसको 2 से 3 घंटे ड्राई होने दीजिए। उसके बाद इस पे पूरा एक जैसो का कोट अप्लाई कर दीजिए ताकि ये कलर जो है सब उभर के दिखेंगे। जैसो का कोट होने के बाद अगर आपके पास जैसो नहीं है तो आप वाइट कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। वाइट कलर करने के बाद आप कोई भी कलर करेंगे तो वो कलर एक अलग ही लुक देगा, वो उभर के दिखेगा। अब मैंने स्टार्टिंग कर दी कलर करने की, तो येलो, रेड और मैंने ये स्काई ब्लू कलर लिया है और डार्क ग्रीन कलर। तो आप अपने अकॉर्डिंग या अपनी पसंद के चॉइस के अनुसार भी कलर शेड पेंट कर सकते हैं। अपनी अपनी जो क्रिएटिविटी है वो आप अपनी कलर की चॉइस के अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं। मुझे तो ये कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लगा। देखिए अब मैंने अलग अलग डिफरेंट साइज़ के मिरर्स ले लिए हैं और ये मिरर्स इन पर पेस्ट कर दिए हैं। तो बाद में मैंने इस पे वाइट डॉट लगा दिए ताकि ये थोड़ा और उभर के अलग ही टचअप दे रहा है, इतना प्यारा लग रहा है।
अब हम इनको 3 यूजेस करके दिखाएंगे। देखिए,
तो पहला आइडिया है रंगोली के लिए। जब त्यौहार आते हैं तो हम सब अपने घर के बाहर रंगोली तो सजाते ही हैं, इसे हम रंगोली की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये पारंपरिक लुक भी देगी और बल्कि आधुनिक स्पर्श भी देगी। क्या आपने रंगोली को इतना खूबसूरत होते देखा था? अब अगली बार रंगोली बनाते समय इसे ज़रूर ट्राई करें।
अब दूसरी बार ये है हमें इसे दीवार पर सजाने की। जब सारे त्यौहार ख़त्म हो जाएंगे तब हम क्या करेंगे, तो इसे वॉल पे सजा देंगे। तो बहुत ही सुंदर लग रहा है ना, एक नया आर्ट पीस। अब बारी है तीसरे उपयोग की। जी हाँ, ये है दीया स्टैंड। सीधे फर्श पर भी रख सकते हैं या फिर आप टेबल पर इसे सजा सकते हो और एक उसके ऊपर दीपक भी जला सकते हो। और दिया जलने से इसमें जो मिरर लगे हैं उसका रिफ्लेक्शन ही बहुत प्यारा लगेगा। तो दोस्तों, कैसा लगा ये 3 इन 1 Lippan Art idea? तो क्या आप इसे ट्राई करेंगे? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.